जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel DEFENCE NAGARI पे। आज हम लोग छठा सेशन करने जा रहे हैं और ये सेशन जो है वो आपका बेसिकली RED SEA CRISIS के ऊपर होने जा रहा है। तो ये जो अभी ऐसा लगाया अनुमान लगाया जा रहा है कि जो आपका SSB है उसमें जो ग्रुप डिस्कशन है उस टॉपिक में, चूँकि अभी हाल फिलहाल का ये रिसेंट न्यूज़ है, तो ये आपके जो अभी करंट जो TES की जो फरवरी में SSB होने वाली है उसमें मैक्सिमम ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि ये टॉपिक आपका उसमें GD में दे दिया जा सकता है। तो आज हम लोग इसी पे बात करने जा रहे हैं। अगर हम लोग बात करें RED SEA CRISIS के बारे में, तो क्यों अभी आ, जितने भी आयल है, क्रूड ऑयल हो गए या आपके जितने भी डिफरेंट प्रोडक्ट्स हो गए, उन सब पे अभी जो है आ, उसका दाम अभी डायरेक्टली बढ़ गया है वहाँ पे। और रेड सी एक्चुअली में लाई कहाँ करता है, वहाँ पे हौदी कौन है, वो अटैक क्यों कर रहे हैं, रेड सी पे जितने भी कार्गो आ रहे हैं, इंडियन नेवी के जो मार्कोस कमांडो है वो अपने एक्शन में आ गए हैं। इनफैक्ट इंडिया ने अपने दो वारशिप को वहाँ पे भेज दिया है। सारी दुनिया इससे परेशान है, इससे क्या ग्लोबल ट्रेड में क्या इससे आ, इसमें क्या डिक्रीज हो सकता है, कैसा इसका जो सिचुएशन इसका कंक्लूजन दे सकता है, इस सब पे आज हम लोग यहाँ पे बात करने जा रहे हैं। सबसे सबसे पहले हम हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स के एक आर्टिकल में यहाँ पे दी, दिया गया है इंडिया स्टेशन टू, मतलब कि इंडिया दो अपना वारशिप को भेज चुका है कोस्ट ऑफ एडन के पास मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए। तो अगर इसके आगे देखें कि हो क्या रहा है एक्चुअली में, तो अगर हम लोग देखें रेड सी के बारे में, तो रेड सी सबसे एक तरह से कल ये कि one among the most busiest और बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट शिपिंग रूट है वर्ल्ड में। और इजराइल हमास के कॉन्फ्लिक्ट को लेकर के जो हौदी लोग हैं वो रेड सी से जितने भी कार्गो जा रहे हैं उन सब पे अटैक कर रहे हैं। और अगर यूएस डिफेंस सेक्रेटरी की बात की जाए साथियों, तो जिस प्रकार हमारे देश में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं, वैसे ही जो यूएस के डिफेंस सेक्रेटरी सेक्रेटरी हैं एल लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने ट्यूसडे को अपना स्टेटमेंट दिया, उसमें ये कहा कि हौदी मिलिटेंट्स जो हैं वो यमन से जो हौदी मिलिटेंट्स हैं वो ट्वेल्व टाइम्स मतलब बारह बार जो है सो वो लोग जो है कमर्शियल शिप पे अटैक कर चुके हैं पिछले फोर वीक्स में। तो साथियों ये बहुत बड़ी बात है कि पिछले फोर वीक्स में बारह टाइम्स इतनी ज़्यादा ज़्यादा बार हौदी लोग जो है वो अटैक कर रहे हैं। हौदी लोग है कहाँ पे एक्चुअली में, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। <coughs> यहाँ पे जो यमन है यहीं पे आपके हौदी रेबल्स जो है सो मेनली यहीं पे हैं। और क्या होता है कि जितने भी मेडिटेरियन सी, जो आपका रेड सी है वो आपका रेड सी यहाँ पे है, और ये मेडिटेरियन सी और अरेबियन सी दोनों को कनेक्ट करता है। और जो भी कार्गो या जो भी शिप, कमर्शियल शिप यूरोप के तरफ से अगर एशिया आना चाहते हैं, तो ये हौदी लोग क्या करते हैं कि इसी पॉइंट पे उस उन जहाज़ों पे, उन कार्गोज पे अटैक कर देते हैं और इससे पूरी दुनिया परेशान है।
अब यहाँ पे अगर बात की जाए तो जो ये आ, आपका जो आ, ये रेड रेड सी है वो ऑयल और गैस के मामले में सबसे ज़्यादा हम लोगों को एशिया को ऑयल और गैस इसी रेड सी के माध्यम से पहुँचता है और इस रूट पे अटैक होने के कारण बहुत सारी जो कंपनियाँ हैं वो अपने ऑयल और गैस के जो शिपमेंट है उस पर रोक लगाती है और मेन ये भी एक कॉज है जिससे जिससे कि तेल के दाम बढ़े हैं। आ, हमारे अपने कंट्री के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपने सोशल मीडिया ट्विटर पे ट्यूसडे को आ, एक पोस्ट किया, उसमें उन्होंने लिखा है कि उन्होंने Israeli prime minister Benjamin Netanyahu से बात की है इजराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट को लेकर के, और उसमें उन्होंने मैरीटाइम ट्रैफिक टेंशन जो अभी बढ़ गई है उस पर भी उन्होंने चर्चा की है। अब यहाँ पे बात आता, आता है कि रेड सी इतना सिग्निफिकेंट क्यों है, क्यों इतना खास है रेड सी। तो साथियों बहुत खास है रेड सी और रेड सी का महत्व बहुत ज़्यादा है, खास करके यूरोपियन एशियन कंट्री, यूरोपियन और एशियन कंटिनेंट्स को, क्योंकि ये जो 2000 किलोमीटर रेड सी जो है, ये जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैप में, ये जो रेड सी का जो लंबाई है ये यहाँ से यहाँ तक है, यानी कि मेडिटेरेनियन सी से लेकर के अरेबियन सी तक इसकी जो लंबाई है वो तो 2000 किलोमीटर की है। और ये मैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मेडिटेरेनियन सी और इंडियन ओशन को नैरो एक स्वेज कैनाल है और वो स्वेज कैनाल आपका जस्ट यहाँ पे है। ये स्वेज कैनाल से कनेक्ट करती है मेडिटेरेनियन सी को और अरेबियन सी को, कौन? रेड सी करती है कनेक्ट। और 1869 में इसका कंस्ट्रक्शन हुआ था रेड सी, रेड सी का, और इससे पहले जितने भी कार्गो शिप थे, जितने भी कमर्शियल शिप्स थे, उन सबको अफ्रीका होकर के आना पड़ता था, क्योंकि रेड सी आपका ऐसे है बिल्कुल, यहाँ पे आपकी स्वेज कैनाल है, यहाँ पे आपके मेडिटेरेनियन सी है, यहाँ पे आपकी यमन लो, यहाँ, यहाँ पे आपका यमन हो गया जहाँ पे यहूद, हौदीज लोग यहाँ पे हैं अभी, और इस साइड जो है सो आपका अरेबियन सी हो गया, आपका एशियन कॉन्टिनेंट पड़ता है। और ये 1869 में आपका ये रेड सी जो है, ये वाला लाइन आपका, उसका फॉर्मेशन, वो उसका कंस्ट्रक्शन हुआ था। इससे पहले जितने भी शिप्स थे वो सब यहाँ से ऐसे टर्न होकर के आते थे, जिससे होती क्या थी कि बहुत ज़्यादा वहाँ पे कॉस्ट लगते थे, बहुत ज़्यादा समय लगता था, और जो फाइनली जो इनफैक्ट जो प्रोडक्ट हम लोग के पास आता था वो बहुत महंगा आता था। और स्वेज कैनाल के बनने के बाद इसने टाइम को भी बचा लिया और पैसा को भी बचा बचा लिया और डिस्टेंस को भी बचा लिया, और एक डायरेक्ट रूट देता है from Mediterranean Sea to Indian Ocean via narrow Suez Canal. अब यहाँ पे देख सकते हैं यही आपका यहाँ पे जो है ये स्वेज कैनाल है आपका, और यहाँ पे आपके मेडिटेरेनियन सी है आपकी, और ये आपका हो गया इंडियन ओशन आपका। पहले इसके फॉर्मेशन से पहले जहाज़ ऐसे घूम के आती थी, जिससे कि टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता था, कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा लगता था, और इनफैक्ट जो फाइनली प्रोडक्ट हम लोग के पास आती थी या कोई भी देश में जाती थी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के माध्यम से, उसका प्राइस भी हाई रहता था। तो ये इन सबको बचा लिया है।
अगर हम लोग यूएस एनर्जी इंफॉर्मेशन की स्टेटमेंट को माने तो उसमें आ, उसमें ये कहा गया है कि जो स्वेज कैनाल है वो 2023 यानी कि 2023 ईयर के फर्स्ट हाफ में 9.2 मिलियन बैरल जो ऑयल है वो पर डे मेडिटेरेनियन सी से अरेबियन सी की तरफ आता है रेड सी के माध्यम से या और स्वेज कैनाल के माध्यम से। ये बहुत बड़ी बात है, 9.2 मिलियन बैरल पर पर डे। ये twenty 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 three के फर्स्ट हाफ का ये रिपोर्ट है यूएस एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन का। और अगर ये बात किया जाए जो आपका स्वेज कैनाल है वो 12% ऑफ ग्लोबल ट्रेड, यानी कि साथियों बहुत, अब आप लोग कहेंगे ट्वेल्व परसेंट कितना ही होगा, तो साथियों आप लोगों ने पनामा, पनामा कैनाल का नाम सुना होगा, वो बस आपका पाँच परसेंट ही ट्रेड करता है और उससे दोगुना से भी ज़्यादा आपका स्वेज कैनाल के थ्रू आपका ग्लोबल ट्रेड होता है। तो अगर यहाँ पे अटैक हो रही है तो फाइनली इनफैक्ट ये बहुत बड़ा झटका देगा पूरे ग्लोबली, पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड को, और ग्लोबली इसमें बहुत सारी इसमें दिक्कत भी आ सकती है। अब मेन बात है यहाँ पे कि अब शिप्स, जितने भी शिप्स हैं वो सब अटैक क्यों हो रहे हैं। तो साथियों इसमें हाउदी का जो कहना है, जो हाउदी जो लोग हैं उनका कहना है कि चाहे इजराइल की तरफ से जितने भी शिप्स आएंगे रेड सी होते हुए उस पर हम अटैक करेंगे। अब इसका मेन कॉज क्या था कि सात अक्टूबर को जो है सो आ, आ, इसमें हुआ क्या कि जो हाउदी हाउदी जो लोग हैं उन्होंने एक मिसाइल अटैक कर दिया इजराइल के ऊपर, जिससे जिसका इजराइल ने उसको गिरा दिया। और उसके बाद जो हाउदी लोग हैं उनका कहना है कि हमास के ऊपर जो है सो इजराइल लगातार अटैक कर रहा है, जिससे कि हमारे वहाँ पे भाई बहन है वो उनको बहुत तकलीफ़ें हुई है, बहुत वहाँ पे शहीद हुए हैं। और इसी के कारण जो है सो जितनी भी आपकी जो शिप है वो इजराइल इजरायली कंपनी की या इजरायली ऑनर की है, इजरायली इजरायली जो भी मटेरियल ला करके उस रेड सी के माध्यम से जाएगी, रेड सी के थ्रू थ्रू जाएगी, तो उस पर हम लोग अटैक करेंगे और उसको हम लोग वहाँ से पास नहीं होने देंगे। नवंबर में जो है सो नवंबर में हाउदी मिलिटेंट्स जो है सो एक इंडिया बाउंड शिप जो था गैलेक्सी लीडर, उसको भी हाउदी मिलिटेंट्स जो है से हाईजैक कर लिया था। अब यहाँ पे आ, एक ईरान ईरान भी एक कंट्री है जो शिया मेजोरिटी मुस्लिम की कंट्री है। ऐसा माना जाता है कि वो भी जो है सो हाउदीज लोग को सपोर्ट करते हैं। हाउदी लोग को क्यों सपोर्ट करते हैं? क्योंकि जो ईरान का दुश्मन है वो हाउदी के करीब है और हाउदी को सपोर्ट करके वो इनडायरेक्टली वार के समय हाउदी से वापस हेल्प भी ले लेंगे। तो ईरान जो है सो हाउदी को सपोर्ट भी कर रहा है और हाउदी लोग क्या कर रहे हैं कि वो लोग बोल तो रहे हैं कि हम लोग बस इजरायली शिप्स को बस हाईजैक कर रहे हैं, सीज कर रहे हैं, लेकिन इनफैक्ट बहुत सारे शिप जो इंडिया में इंडिया की तरफ ही आना चाह रही है, जो ग्लोबली जो वहाँ से पास कर रही है, उन सब शिपों को भी ये लोग जैसे क्या कर रहे हैं, हाईजैक जो है सो कर ले रहे हैं।
इसी के साथ अगर हम लोग आगे बढ़े साथियों तो इस प्रॉब्लम को देखते हुए जो यूएस है उसने मल्टीनेशनल एक मिशन, एक ऑपरेशन लॉन्च किया है रेड सी कॉमर्स को सेफ गार्ड करने के लिए। अब वो है क्या, वो हम लोग आगे यहाँ पे देखते हैं। तो जो यूएस डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन है, उन्होंने ट्यूसडे को अनाउंस किया है कि रेड सी, रेड सी में जो शिप है, जो कमर्शियल शिप है, उनके, आ, उनके एक कंटिन्यूअल और एक सेफ गार्डिंग, सेफ गार्ड फ्लो के लिए उन्होंने एक ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्जियन लॉन्च किया। साथियों, ये बहुत ही एक आपकी SSB-GD में आपसे पूछी जा सकती है, या जो लोग अभी अभी सीडीएस या एनडीए की तैयारी कर रहे हैं उनसे पूछी जा सकती है कि अभी हाल फिलहाल में एक अमेरिका के द्वारा ऑपरेशन लॉन्च किया गया था जिसका नाम था ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्जियन, वह किस, किस मामले से लिंक्ड है, तो आपको वहाँ पे आंसर देना पड़ेगा RED SEA CRISIS. या आपको जीडी में भी आप यहाँ पे इसकी यूज़ कर सकते हैं कि करेंटली यूएस है जो launch an operation named operation prosperity guardian to protect the Red Sea crisis. और इसमें कौन-कौन कंट्री पार्टिसिपेट किए हैं, तो इसमें यूके है आपका, बहरीन है, कनाडा है, फ्रांस है, इटली है, नीदरलैंड है, नॉर्वे है, सीचेल्स है, स्पेन है। और ये जो ग्रुप है, ये जो जितने भी कंट्रीज हैं वो इनफैक्ट क्या कर रहे हैं कि वो सब मिल करके ये गल्फ ऑफ एडन और बैब एल मैंडेब के पास जो है सो क्या करेंगे, वो एक चक्कर लगाएंगे ये सारे कंट्री, क्योंकि एक्चुअली में ये बहुत बड़ा आपका एरिया है, ये लैंड पोजीशन, सी पोजीशन है, तो यहाँ पे एक दो कंट्री के बस की बात नहीं थी कि यहाँ पे वो सेफ गार्ड करे। तो इन सारे कंट्री ने मिल करके यहाँ पे क्या किया है, इनको सेफ गार्ड करने का प्रॉमिस किया है और एक ऑपरेशन लॉन्च किया है, ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्जियन। इसमें क्या है कि इसमें वो लोग यहाँ पे रेगुलर पेट्रोलिंग करते रहेंगे और जितने भी कमर्शियल शिप है उनको इंश्योर करेंगे कि वो यहाँ से फ्रीली यहाँ से पास हो जाएं। अब साथियों इसमें बात आती है कि इसमें इंडिया क्यों नहीं है इसमें, तो इसका ही बात यहाँ पे करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग यहाँ पे आपको एक बात और बता दें कि जब ये न्यूज में आया कि जो जितना ये सब जो अमेरिका है, यूएस है, उसने अपना एक ऑपरेशन लॉन्च कर दिया, operation guardian, operation prosperity guardian, तो हाउदी लोग का उसका स्टेटमेंट आया कि चाहे यहाँ पे पूरी दुनिया ही क्यों नहीं चली आए, लेकिन फिर भी वो लोग अपने अटैक को नहीं रोक-, रोकेंगे और जितने भी जो शिप्स हैं, जो कमर्शियल शिप्स हैं, जो इजरायली ऑनर के हो या इजरायली कंपनी के हो या इजराइल से आ रहे हो या इजराइल जा रहे हो, उन सब पे इनका अटैक रेगुलर चालू रहेगा। अब इसके बाद हम लोग, अब एक बात यहाँ पे और आती है, क्या इंडिया इसमें क्यों नहीं पड़ता है? तो देखिए साथियों, इंडिया अगर इसमें गया तो ये आपका एक तरह से कह लीजिए कि जियो पॉलिटिकल ये इंडिया के लिए ठीक नहीं रहेगा। लेकिन इसके अलावा भी इंडिया ने यहाँ पे कुछ सपोर्ट की है, कुछ यहाँ पे मदद भेजी है, जिसको हम लोग आगे यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करते हैं कि क्या ये ग्लोबल इकोनॉमी पे कुछ इम्पैक्ट डालेगा। तो अगर देखिए तो इसी ट्यूसडे को अचानक तेल की दाम में बहुत ज़्यादा यहाँ पे उछाल देखने को मिला और इसका मेन कारण यही है कि अब शिप्स जो हैं वो रीरूटिंग अफ्रीका के थ्रू आ रहे हैं। अब जो रेड सी था वहाँ से नहीं है कि वो टर्न करके अफ्रीका के थ्रू आ रहे हैं, जिससे हो क्या रहा है कि समय पे तेल पहुँच नहीं रही है, लेट से पहुँच रही है और इसमें लेबर, इसमें आपका टाइम ज़्यादा लग रहा है और इसीलिए लेट से पहुँच रही है और साथ ही साथ इसमें लॉजिस्टिक्स में ज़्यादा पैसे भी लग रहे हैं। तो जितने भी यहाँ पे आपके जो कंपनीज है उन्होंने इसका शिपिंग चार्ज बढ़ा दिया है, लॉजिस्टिक चार्ज बढ़ा दिया है, जिसका अभी अभी हाल फिलहाल में आपका ऑयल प्राइस में आपको यहाँ पे इम्पैक्ट आपको हाई एकदम उछाल देखने को भी मिला होगा। जो जितने भी मिडिल मैन है जो कंपनी के जितने भी वो सब क्या कर रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन पे जो है सो अपना रेट को और शिपमेंट पे अपने रेट को क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं वार को देखते हुए। और चूँकि वो जितने भी और बहुत सारे इनफैक्ट जो जहाज़ है वो उन बहुत सारे जो कंपनीज है उन्होंने अपने शिप्स को अभी रोक रखा है कि नहीं जाने दे रहे हैं क्योंकि अभी यहाँ पे वार चल रहा है और जो आ रहे हैं वो घूम के आ रहे हैं। तो एक तो शॉर्टेज है, दूसरा है कि टाइम डिले हो रहा है और तीसरा है कि कॉस्ट ज़्यादा लग रहा है। तो इस सब को देखते हुए प्राइस जो है सो बढ़ी है और इसका अभी अभी हाल फिलहाल का इम्पैक्ट देखा गया है तेल के प्राइस प्राइस पे। अब यहाँ पे बात है कि इंडिया ने कैसे मदद की है, तो इंडिया ने अपना वारशिप भेज दिया। साथियों मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंडिया वहाँ पे अगर डायरेक्टली जाता है, जो ग्रुप है ऑपरेशन जो यूएस लॉन्च किया है उसमें अगर इंडिया डायरेक्टली शामिल होता है तो जियो पॉलिटिकली वो ठीक नहीं रहेगा इंडिया के लिए खास करके। लेकिन इसके अलावा जो है इंडिया ने रेड सी में हाउदीज़ के अगेंस्ट अपना दो वारशिप भेजे हैं और वो दो वारशिप कौन कौन है, तो पहला आपका आईएनएस कोची है और दूसरा आपका आईएनएस कोलकाता है, जिसको हाँ, इंडिया ने आ, भेजा है हाउदी में। और इनफैक्ट आईएनएस कोची जो है वो अभी अभी हाल फिलहाल में एक मर, एक मर्चेंट्स जितने भी मर्चेंट्स थे नेवी शिप्स पे, कार्गो पे, कमर्शियल शिप पे, उन सबों को सोमालियन पायरेट्स से, आप लोग को याद होगा सोमालियन पायरेट्स बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं आ, अपने आ, अपने अपने जीवन गुजारा करने के लिए जितने भी जहाज़ हैं उन सब पे अटैक करते रहते हैं। तो और बहुत हैवी डिमांड रखते हैं गवर्नमेंट के सामने, कार्गो शिप्स के ऑनर के सामने। तो सोमालियन पायरेट्स से अभी हाल फिलहाल में जो आईएनएस कोची है, वारशिप है, उसने मर्चेंट्स को वहाँ से सुरक्षित बाहर निकाला है। और इसी के साथ साथ जो है सो आईएनएस कोलकाता भी जो है वो भी मूव ऑन कर चुका है मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए कोस्ट ऑफ एडन के पास। अब हम लोग कंक्लूजन पे अगर आते हैं तो अब यहाँ पे बात होती है फाइनली क्या इसका फाइनल कंक्लूजन क्या है। तो अगर इसमें भी जो एक्सपर्ट है वो दो भाग, दो पार्ट्स में बंट चुके हैं। एक पार्ट का कहना है कि इससे जो है सो ग्लोबली जो जीडीपी है उसमें बहुत ज़्यादा उसमें डाउनफॉल दिखाई देगा, ये ग्लोबली अच्छा नहीं है इकोनॉमी के लिए। इससे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं जो भी, चूँकि मैंने आपको पहले बताया कि एक तो आपका बहुत सारी कार्गो शिप्स रुक रुक गई है, बहुत सारी कार्गो शिप्स के ऑनर ने उस शिप को पहुँच कर रखा है।
जैसा कि आ, पहले मैंने बता दिया था कि ये तो एक आपका आ, बहुत सारे शिप जो है सो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आ, उनके जो ऑनर है उन्होंने उसको पॉज कर रखा है वार के कारण। और दूसरा मेन बात यह है कि आ, जो शिप्स आ रहे हैं वो लेट से आ रहे हैं तो एक तो पॉज हो गया एक तो टाइम डिले हो गया और दूसरा हो गया कि आपका चूँकि अफ्रीका होते हुए आ रहे हैं तो उनका कॉस्ट भी जो है सो लॉजिस्टिक का कॉस्ट भी उसका बढ़ रहा है। और उसके बाद वार रिस्क का जो है सो एक एक एक्स्ट्रा चार्ज दिया जाता है वार रिस्क के नाम पे। तो वार रिस्क के नाम पे एक एक्स्ट्रा सरचार्ज हो रहा है। एक चार कंडीशन मिल गए हैं तो एक एक साइड के एक्सपर्ट का यह मानना है कि ये इसका जो है कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, इससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन देखी जा सकती है। जो कंट्रीज है ग्लोबली जीडीपी पे इसका बहुत ज़्यादा डाउनफॉल इस पर दिखाई देगा, जबकि दूसरे जो एक्सपर्ट हैं, दूसरे साइड के एक्सपर्ट एक्सपर्ट का यह मानना है, चूँकि जो ये क्रूड ऑयल हो गया, जितने भी आपके ऑयल हो गए, ये सब जो है सो परमानेंट है, मतलब कि इनकी शॉर्टेज अभी नहीं हुई है। हाँ, टेम्प्रोरी अभी जो है सो आ, कुछ समयों के लिए वहाँ पे जो हौदीस के अटैक के कारण वहाँ पे कुछ बाधित हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ ही समय, कुछ ही दिनों के लिए ऐसा है। तो इसको देखते हुए जो है सो क्या होगा कि जो इन्फ्लेशन है वो ऐसा नहीं आएगी और जीडीपी पे भी जीडीपी जीडीपी पे भी इसका कुछ खासा असर इस पर नहीं देखा जाएगा। तो ये एक्सपर्ट्स का मानना है। साथियों, ये आपका था पूरा रेड सी के बारे में। इससे पहले हमने आपके ब्रिक्स पे सेशन ऑलरेडी ले लिया है। इससे पहले हम लोगों ने आपके मालदीव्स कंट्रोवर्सी के ऊपर एक सेशन ऑलरेडी ले लिया है, जिसमें हम लोगों ने बताया था कि कैसे पीएम मोदी मोदी के वहाँ पे 100 मीटर मात्र टहलने से एक मालदीव्स में बहुत बड़ा बवाल आ हो गया और उससे मालदीव्स वर्सेस लक्षद्वीप की कंट्रोवर्सी उत्पन्न हो गई। इसी इसी के साथ साथियों हम लोगों ने एक और सेशन कर रखा है कि आपका इंडियन एयरफोर्स जो है सो अब 2047 में जो है वो Indian air and space force होने जा रहा है और इसका जो प्रपोजल है वो इंडियन एयरफोर्स ने गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी भेज दिया है। और ये आपका SSB-GD topic में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको आप जा करके हमारे YouTube Channel पे देख सकते हैं। इसके साथ ही साथियों हम लोगों ने इंडो म्यांमार रिलेशन के बारे में जो सो भी एक वीडियो बना रखी है कि अभी रिसेंट कैसा है इंडो म्यांमार रिलेशन। चूँकि जो म्यांमार साइड है वहाँ पे भी फेंसिंग नहीं हो रखी थी, वहाँ पे 16 किलोमीटर अंदर आने की परमिशन थी इंडियंस को, और जो म्यांमार के लोग थे उनको इंडिया बॉर्डर में 16 किलोमीटर तक अंदर आने की परमिशन थी। और इसी प्रकार जो है सो इंडिया के जो लोग थे उनको म्यांमार बॉर्डर के अंदर सिक्सटीन किलोमीटर तक जाने की परमिशन थी। यह ब्रिटिश के समय से चली आ रही थी, जिसको गवर्नमेंट जो है सो अब रोक लगाती है और वहाँ पे जो फ्री मूवमेंट रिजाइम है उसको अब बंद होने जा रहा है, वहाँ पे वीजा लगेगा। तो इसके बारे में विस्तार से हम लोगों ने इंडो म्यांमार रिलेशन के बारे में ऑलरेडी बना रखा है। यह भी आपका SSB-GD topic के अनुसार बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साथ ही इसके साथ ही हम लोगों ने एक और सेशन ले रखा है इंडो कनाडा रिलेशन के ऊपर अभी कैसा है इंडो, चूँकि अभी आप सुने होंगे हरदीप सिंह हरदीप सिंह निज्जर के डेथ के बाद, मर्डर के बाद जो जस्टिन ट्रूडो हैं वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने डायरेक्टली इंडिया पे आरोप लगा दिया था। तो इसको लेकर के अभी हाल फिलहाल का कैसा है इंडो कनाडा रिलेशन, ये भी आपकी SSB GD topic के अनुसार बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अभी अभी रिसेंट की घटना है, तो ये भी हम लोगों ने अपलोड कर रखा है। साथियों, इसके साथ ही आज जो था हम लोग का वो RED SEA CRISIS के ऊपर जो वीडियो था वो हम लोगों ने आज अपलोड कर दिया है और इसका जो PDF है वो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा। साथियों, आप कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा, साथ ही आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप ये भी बताइएगा, और कोई भी अगर आपको दिक्कत हो तो कमेंट कीजिएगा, आपको पूरी वहाँ पे सहायता दी जाएगी। साथियों, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।